दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ ixigo से Flight Ticket Kaise Book करेंगे। तो गाइज़ अगर आप भी जानना चाहते हो ixigo से Flight Ticket Kaise Book Kare तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले गाइज़ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ में इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज सबसे पहले यहाँ पर आपको करना क्या होगा, अपने फ़ोन में ixigo से Flight Ticket बुक करने के लिए सबसे पहले ixigo की जो ऐप है प्ले स्टोर में जाके आपको डाउनलोड करनी है और डाउनलोड करने के बाद इस एप्लीकेशन को हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद सबसे पहले इसके अंदर साइन इन करना होगा। तो साइन इन करने के लिए आप अपने मोबाइल नंबर एंड जीमेल किसी से भी आप साइन इन कर लीजिए, ठीक है। साइन इन करने के बाद इस तरह का पेज आपके सामने आ जाएगा। अब गाइस यहाँ पर आपको करना क्या होगा, सबसे पहले तो देखते हो Flight Ticket बुक करने के लिए ऊपर की साइड में फ्लाइट का ऑप्शन है, तो ये वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर हम टैप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर नीचे की साइड में आप देखेंगे one way and round trip दो ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। तो वन वे के अंदर वो टिकट आप बुक कर पाएंगे, जैसे एक साइड से सिर्फ आप दूसरी साइड जाना चाहते हो तो वो आप वन वे सेलेक्ट करेंगे। एंड राउंड ट्रिप के अंदर क्या होगा कि ये वाला जो ऑप्शन है इसके अंदर आप एक सिटी एक सिटी से दूसरी सिटी जाना चाहते हो और वहाँ से वापस आना चाहते हो तो आप राउंड ट्रिप यहाँ पर जो है सेलेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं वन वे सेलेक्ट करूंगा। अब यहाँ पर फ्रॉम एंड टू का ऑप्शन मिलेगा। फ्रॉम में वो सिटी सेलेक्ट करनी है जहाँ से आप फ्लाइट लेना चाहते हैं एंड टू के अंदर वो सेलेक्ट करना है डेस्टिनेशन जहाँ पर आप जाना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी फ़्लाइट की डेट सेलेक्ट करनी है, कौन सी डेट को आप टिकट बुक करना चाहते हैं। एट ट्रैवलर एंड इकोनॉमी यहाँ पर आपको क्लास सेलेक्ट करना है और ट्रैवलर की जो डिटेल है वो ऐड करनी है, मतलब कितने ट्रैवलर आप जाना चाहते हो वो सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर जो है सर्च वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके आपको अपनी फ़्लाइट जो है यहाँ पर सर्च करनी है। तो चलिए मैं यहाँ पर डिटेल फिल करके सर्च पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर गाइस आप देख सकते हो रिव्यू फ्लाइट का ऑप्शन आ रहा है, आप अपनी फ्लाइट देख सकते हो, यहाँ पर जो है डेट देख सकते हो, नॉन स्टॉप है और यहाँ पर इसका टाइमिंग देख सकते हो। और नीचे की साइड में यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको कैबिन बैग कितना ले जा सकते हो, चेकिंग बैग कितना ले जा सकते हो, वो भी डिटेल आपको मिल जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पर आपको जो है ट्रैवलर इंश्योरेंस वगैरह ये सब कुछ बता रहे हैं आपके सामने। तो ये कैंसिलेशन पॉलिसी वगैरह इसके लिए अगर आपको लेना है तो एक्स्ट्रा आपको पे करना पड़ेगा, ये नहीं लेना तो आप इसे छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। तो अगर नहीं लेना चाहते तो इसके ऊपर टैप करके इसको छोड़ दीजिए, इसके ऊपर क्लिक करना होगा आपको। उसके बाद आप देखेंगे आपको कैंसिलेशन पॉलिसी वगैरह यहाँ पर सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगी, यहाँ से आप जो पढ़ पाएंगे, ठीक है। उसके बाद अगर आप कोई कूपन कोड अप्लाई करना चाहते हो यहाँ पर डिस्काउंट के लिए, ऑफर के लिए, तो यहाँ पर आप कर सकते हो। ये सारे कूपन जितने भी अवेलेबल रहेंगे सारे यहाँ पर शो हो जाएंगे, ठीक है। मैं इंस्टेंट कूपन है वो मैं यहाँ पर अप्लाई करूँगा टू एटी रुपीज़ का, तो मैंने इसके ऊपर क्लिक कर लिया। अब नीचे की साइड में आएंगे और यहाँ पर हमारा टिकट शो होगा। हमारी जो प्राइस है टिकट की वो इतनी रहेगी, उसमें से माइनस होगा टू एटी रुपीज़ डिस्काउंट लग जाएगा और थ्री ज़ीरो फोर एट हमारी प्राइस रहेगी, ठीक है। अब नीचे की साइड में हम देखेंगे ये प्राइस हमारी आ चुकी है। अब यहाँ पर हम प्रोसीड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है I will risk it वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके ऊपर हम जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद हमारे सामने सेलेक्ट ट्रैवलर का जो ऑप्शन है वो हमारे सामने आ चुका है, ठीक है। मतलब हमारी जो पैसेंजर की जो डिटेल है, जो ट्रैवल कर रहा है उसकी डिटेल हमें ऐड करनी होगी। तो उसके लिए देखते तो ऐड एडल्ट्स का ऑप्शन है, इसके ऊपर हम टैप करेंगे और यहाँ पर हमें जो अपनी जो डिटेल है वो ऐड करनी है, ठीक है। मिस्टर मिसेज जो भी हो सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर आप अपना नाम एंटर कर लीजिए।
मैं यहाँ पर अपना जो नाम है वो यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर हम देखेंगे नेशनलिटी इंडिया आ जाएगी। उसके बाद सेव वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके हम यहाँ पर जो है सेव करेंगे, ठीक है। यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए जो है हम यहाँ पर देख सकते हो हमारा जो नेम है वो कंप्लीट डाल देते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम सेव पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमारी डिटेल जो है सेव हो जाएगी, ठीक है। और भी डिटेल अगर पैसेंजर डिटेल ऐड करनी है तो ऐड एडल्ट के ऊपर क्लिक करके और भी डिटेल ऐड कर सकते हैं। उसके बाद डन वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ से ये डन हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर गाइस आप देखेंगे आपको अपना जो है ईमेल आईडी एंड अपना जो है मोबाइल नंबर यहाँ पर शो हो जाएगा, ठीक है। और नीचे की साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको जो बिलिंग एड्रेस ऑप्शन आ रहा है तो यहाँ पर आपको अपना बिलिंग एड्रेस है वो भी एंटर करना होगा। और उसके बाद यहाँ पर नीचे की साइड में इस बॉक्स पर चेक करके आपको जो है कंटिन्यू वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको टैप करना होगा। उसके बाद गाइज आपके सामने पेमेंट ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप पेमेंट के लिए देख सकते हो आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। आपकी प्राइस यहाँ पर आ जाएगी, कितनी प्राइस लगने वाली है, तो इसके ऊपर टैप करके यहाँ पर हम अपनी जो प्राइस है वो भी एक बार चेक करना चाहते हो तो कर सकते हैं, इतनी प्राइस हमारी है। उसके बाद इसके अंदर एक्स्ट्रा क्या हुआ, जैसे कन्वीनियंस फ़ी है जो थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ इसके अंदर ऐड हो चुके हैं, जिसके कारण यहाँ पर थ्री थ्री नाइन सेवन हमारी प्राइस हो चुकी है, ठीक है। अब यहाँ पर इसका पेमेंट करने के लिए आप यूपीआई का भी यूज़ कर सकते हो, अपनी यूपीआई आईडी यहाँ पर एंटर करके पेमेंट कर सकते हैं। एंड नीचे की साइड में आप देखेंगे तो क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड है, पे लेटर का ऑप्शन है, ईएमआई, वॉलेट्स, नेट बैंकिंग, सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। अब गाइस इसके अंदर जो है जैसे ही आप पेमेंट करेंगे, पेमेंट करते ही आपकी जो टिकट रहेगी flightticket वो हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुली बुक हो जाएगी। और गाइस बुक होने के बाद आपके मेल एंड मोबाइल नंबर पर भी आपको जो अपनी टिकट्स देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पर गाइस आप देखेंगे तो आपको एक और ऑप्शन मैं आपको बता देता हूँ जहाँ पर भी आपको टिकट देखने को मिल जाएगी। एप्लीकेशन के अंदर देखेंगे तो माई ट्रिप का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर टैप करके यहाँ पर हम फ्लाइट्स के ऊपर देखेंगे तो यहाँ पर जो भी हम बुकिंग करेंगे उसकी डिटेल भी यहाँ पर हमें शो हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से गाइस ixigo एप्लीकेशन से flight ticket book कर सकते हैं।